करनाल जिले के उपायुक्त निशांत कुमार यादव मंगलवार को लघु सचिवालय के सभागार में मीडिया से रूबरू हुए। यहां उन्होंने बताया कि भारत सरकार द्वारा सभी पीएम किसान लाभार्थियों के लिए रियायती संस्थागत ऋण के लिए सार्वभौमिक पहुंच की सुविधा के लिए एक विशेष अभियान शुरू किया गया है। रियायती संस्थागत ऋण का लाभ उठाने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड जारी करने के लिए सभी पीएम किसान लाभार्थियों को सुविधा प्रदान की जाएगी। उन्होंने सभी बैंकर्स को निर्देश दिए कि वे अपने अपने क्षेत्र के सभी किसानों के क्रेडिट कार्ड बनाना सुनिश्चित करें और सरकार की नई योजनाओं का लाभ पहुंचाएं। डी सी निशांत कुमार यादव ने कहा कि किसान क्रेडिट कार्ड का लाभ अब पशुपालकों को भी दिया जाएगा। ऐसे किसान जो किसान क्रेडिट कार्ड धारक हैं और पशुपालन और मत्स्य पालन गतिविधियां भी करना चाहते हैं, ऐसे व्यक्ति संबंधित बैंक से सात प्रतिशत की दर पर तीन लाख रुपए तक का ऋण ले सकते हैं। सरकार की इस फ्लैगशिप स्कीम के तहत लाभार्थी को एक सिंगल फॉर्म भरना होगा। स्कीम में किसान क्रेडिट कार्ड धारक और नए के सी सी धारक लाभ उठा सकते हैं। इस मौके पर एल डी एम सुरेंद्र कुमार सिंघाल ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना के बारे में विस्तार से जानकारी दी। उन्होंने बताया कि किसान क्रेडिट कार्ड के तहत पीएम किसान लाभार्थियों के कवरेज के लिए एक पेज का सरलीकृत रूप विकसित किया गया है, जिसमें उन्हें केवल भू अभिलेख दस्तावेज की प्रतिलिपि प्रदान की गई है और भरे हुए फॉर्म के साथ बोई गई फसल और बैंक शाखा से संपर्क करना है, जहां से वे उनके लिए किसान क्रेडिट कार्ड जारी करने के लिए पीएम किसान लाभ प्राप्त कर सकते हैं। उन्होंने सभी बैंकों को सलाह दी कि वे विशेष शिविरों का आयोजन करें और प्रपत्रों को स्वीकार करने के लिए एक अलग से खिड़की प्रदान करें। किसान क्रेडिट कार्ड सीमा को कम से कम चौदह दिनों से अधिक समय के भीतर सीमित किया करें। देखिए Samachar Express की एक खास रिपोर्ट।
एक सिंगल फॉर्म है जो आ, सरकार ने भेजा है, आपने उस पर उसको फिलअप करवाना है, साथ में अपनी लैंड डिटेल्स अटैच करेगा और उसके बाद आपने उनका कार्ड बना देना है। इसके अलावा कुछ आप ऐड करना चाहिए, आप ऐड करना चाहें।
Thank you sir.
Scheme के बारे में बता दो।
Respected
on करो, ऑन करो।
respected Shri Nishant Yadav ji, deputy commissioner Karnal, D D M NABARD Shri Umanyu ji और मीडिया से आए हुए हैं मेरे फ्रेंड्स, सबका इस मीटिंग में मैं स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, अभी हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब ने हमारी जो के सी सी कार्ड से रिलेटेड स्कीम है उसका ब्रीफ किया है और उसी के तहत जो हमारे एग्जिस्टिंग के सी सी होल्डर हैं और जो इनएक्टिव भी हैं और जिन्होंने पहले कभी के सी सी कार्ड नहीं लिया है और वो नया क्रेडिट कार्ड के सी सी कार्ड लेना चाहते हैं, उनके लिए अभी हमारी सरकार ने एक नई स्कीम ले लॉन्च की है, जिसका ब्रीफ अभी अभी हमारे चेयरपर्सन ने आपको बताया है। तो उसके अलावा बैंक में हम हमेशा बहुत सारी स्कीमों के लिए सबको हेल्प करते रहते हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप की हमारी बहुत अच्छी स्कीम्स हैं, जिसके तहत हम सभी एन आर एल एम और एन यू एल एम ग्रुप को लाभार्थियों को हम लोग लाभ पहुंचाते हैं और उसकी डिटेल्स मैं request।
Yadav ji, D C Karnal, and all dignitaries Present here, press people, very warm welcome. अभी डीसी साहब और एल डी एम साहब ने आपको के सी सी सैचुरेशन ड्राइव के बारे में अवगत कराया है। ये भारत सरकार के द्वारा हर ज़िले में पूरे भारत में चलाई जा रही है, जिसके तहत जो भी हमारे पी एम किसान, जो किसान सम्मान निधि जो योजना थी भारत सरकार की, जिसमें छह हज़ार हर किसान को दिया गया है सब्सिडी के तौर पर, उनको के सी सी का लाभ जिनको नहीं मिला है, जिन किसानों को आज भी, उनको के सी सी जो हमारा कंसेशनल रेट पर लोन की स्कीम है, उनका लाभ पहुंचाने के लिए मुहिम चलाई जाएगी। हर जिले में पंद्रह दिन इसका समय निर्धारित किया गया है। हरियाणा में यूं तो काफ़ी हद तक सभी के सी सी के अंडर कवर हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई ऐसा किसान है जो किसान सम्मान निधि में तो बेनिफिशियरी है, लेकिन अभी तक उसको के सी सी का बेनिफिट नहीं मिला है, उसको जोड़ा जाएगा। कोई इनऑपरेटिव अकाउंट हो गए हैं जिसमें अभी लेन देन नहीं हो रहा है, ऐसे के सी सी खातों को पुनर्जीवित करके उसमें ऋण मुहैया कराया जाएगा। जो हमारे किसान बंधु कोई भी पशुपालन की गतिविधि में जुड़े हुए हैं, उनको पशु के सी सी के माध्यम से वही जो तीन लाख तक सरकार कम रेट पर उनको लोन प्रोवाइड कर रही है, उसका लाभ अब एनिमल हस्बेंड्री की कोई भी गतिविधि, पशुपालन की कोई भी गतिविधि अगर वो कर रहा है तो पशु के सी सी का भी उसको लाभ उसमें दिया जाएगा। इसमें तीन लाख तक के लोन पर किसी भी तरह की कोई भी सर्विस चार्ज या प्रोसेसिंग फी नहीं दी जाएगी, ली, ली जाएगी बैंक द्वारा। और अगर कोई किसान अपना लिमिट बढ़वाना चाहता है, अभी उसकी एक लाख है, डेढ़ लाख है और वो एलिजिबल है उसको के सी सी का और बेनिफिट लेने के लिए, तो वो भी इस पंद्रह दिन की ड्राइव में वो वन पेज का एप्लीकेशन फॉर्म, उसमें एनहांसमेंट ऑफ लिमिट के लिए भी ऑप्शन है, वो अपना एनहांस करा सकता है। तो हमारे लिए यही सबसे महत्वपूर्ण है कि जो किसान भाई जिनके पास अभी तक के सी सी नहीं बना, उनको हम के सी सी का लाभ दें और पशु के सी सी उन सबको लाभ दें जो पशुपालन की गतिविधि में जुड़े हुए हैं।
हैं, सरकारी कर्मचारी अधिकारी हैं, इनको घर घर जाना पड़ रहा है, लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा जन जन तक पहुंचा देंगे तो वो खुद सी एस सी में आकर के और वी एल ई के पास अपना रजिस्टर रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे। तो ये मेरी आप सबसे गुजारिश रहेगी। साथ ही में अब कुछ नगर निगम के प्रोजेक्ट्स हैं, उन पे मैं जानकारी साझा आप लोगों से करना चाहूँगा। सबसे पहला डेयरी शिफ्टिंग का आता है, तो डेयरी शिफ्टिंग पे हमने टाइमलाइन फिक्स कर दी है। बीस तारीख को इसमें ड्रॉ निकाले जाने हैं। कुछ तीन चार दिन पहले शुक्रवार को मैंने जो अड़तालीस लोग जिन्होंने इसमें डेयरी शिफ्टिंग में प्लॉट्स के लिए अप्लाई किया था, उनकी एक मीटिंग ली थी, उनको ये कन्वे कर दिया गया है। उस मीटिंग में कुछ और ऐसे लोग आए जो इच्छुक थे और जो अप्लाई नहीं कर पाए थे, तो हमने उनको भी एक हफ्ता का समय दिया था।
और जब वो लोग अप्लाई कर देंगे तो मिला करके टोटल अभी हमारे पास एक सौ अट्ठासी ऐसे प्लॉट्स हैं जो अवेलेबल हैं, अलग अलग साइजेस के हैं, कोई ढाई सौ गज का है, दो सौ छियासठ गज का है, तीन सौ का है, चार सौ का है। तो उनकी जितनी पशु अब प्रेजेंटली हैं जो हमने अपना सर्वे कराया था उसके आधार पे उनको वो डेयरी के प्लॉट्स वहाँ पे तैंतीस सौ रुपये प्रति गज के दर पे दिए जाएंगे। उसका बीस फीसदी हिस्सा उनको फर्स्ट पहले भरना होगा जिस दिन उनको अलॉटमेंट होगा उस डेट से पहले तक, और जो बची हुई अस्सी प्रतिशत राशि है वो उनको दस छमाही इंस्टॉलमेंट्स में, यानी आने वाले पाँच साल तक बिना किसी ब्याज के वो उस राशि को दस हिस्सों में बांट करके हर छः महीने पे वो एक किश्त भरनी होगी।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।